तो प्यारे साथियों, Sanskrit की शिक्षण विधियों की जो वीडियो सीरीज चल रही थी उसी में एक और टॉपिक है संप्रेषण के साधन, संस्कृत शिक्षणे संप्रेषण साधनानि करके एक टॉपिक है इकाई पाँच में, उसको कंप्लीट इसमें पढ़ते हैं। ये छोटा सा ही टॉपिक है और छोटा सा वीडियो है, लेकिन इम्पोर्टेंट है, इसको आप ज़रूर ध्यानपूर्वक देखिएगा क्योंकि संप्रेषण शिक्षण के लिए काफ़ी आवश्यक तत्व है और संप्रेषण के बिना शिक्षण कार्य जो है वो संभव नहीं हो पाता है। संप्रेषण के माध्यम से व्यक्ति अपनी बात को या अपने विचारों को या अपनी अभिव्यक्तियों को दूसरों से साझा कर पाता है। तो यही कार्य शिक्षण में भी होता है। अध्यापक और बच्चे के बीच में जो वार्तालाप होता है उसी को हम संप्रेषण कहते हैं, इंग्लिश में जिसको communication नाम दिया गया है। तो जिस माध्यम से शिक्षक और अध्यापक के बीच वार्तालाप होती है वही संप्रेषण है और उसमें जो साधन काम में लिए जाते हैं वही संप्रेषण के साधन हैं। तो इम्पोर्टेंट सा वीडियो है, छोटा सा वीडियो है, छोटा सा टॉपिक है, तो इसको कंप्लीट पढ़ लेते हैं इस वीडियो में। और साथ में कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि सर कितने टॉपिक और बचे हैं इस वीडियो सीरीज़ के, तो मैं कंफर्म कर देता हूं आपको कि इसमें एक टॉपिक तो आपका बचा है मूल्यांकन प्रश्नों का, कि किस किस प्रकार के मूल्यांकन के प्रश्न होते हैं। एक तो ये टॉपिक आपके सिलेबस में है, तो एक वीडियो बनेगा उसका इस वीडियो के बाद में, और एक बनेगा उपचारात्मक शिक्षण का। ये दो वीडियो बनेंगे Sanskrit की शिक्षण विधियों में। और एक टॉपिक जो बचा हुआ है भाषा सेकंड के लिए, दोनों लेवल में, लेवल फर्स्ट के लिए भी लेवल सेकंड के लिए भी, भाषा सेकंड, उसमें एक टॉपिक है Sanskrit शिक्षण में अभिरुचि प्रश्नों का। तो इस तरह से इस वीडियो के बाद में टोटल तीन वीडियो और बचे हैं अपनी शिक्षण विधियों के। Sanskrit की कंप्लीट शिक्षण विधियां उन तीन वीडियो के बाद में कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद में इसके प्रश्नोत्तर शुरू करेंगे और उधर आपकी हिंदी की शिक्षण विधियों की वीडियो सीरीज जो है वो शुरू कर देंगे। और साथ में जो अन्य शिक्षण विधियां हैं आपकी, जैसे मैथ की हो गई, साइंस वगैरह की हो गई, वो भी कंप्लीट कर देंगे। उसमें ज़्यादा लंबी चौड़ी कहानी नहीं है, छोटे छोटे एक एक दो दो वीडियो बनेंगे तो वो सारी कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए अब बिना समय गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है sk katariya और आप देख रहे हैं Sky Educare का यूट्यूब चैनल। और वीडियोज़ का नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके ये नोटिफिकेशन बेल आप जरूर हिट करें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए अब जल्दी से अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। संप्रेषण के प्रमुख साधन कौन-कौन से हैं? आपके सिलेबस में इस टॉपिक का नाम लिखा हुआ है संस्कृत शिक्षणे प्रमुख संप्रेषण साधनानि। तो इस टॉपिक को कंप्लीट कर लेंगे इसी वीडियो के साथ में, और इसकी पीडीएफ जो है वो आपको अपने Telegram Channel पर मिल जाएगी। Sky Educare के नाम से Telegram Channel है, तो टेलीग्राम के ऐप को पहले आप इंस्टॉल कर लो, उसके बाद में सर्च कर लेना उसी ऐप में Sky Educare, तो आपको वहां पर इन वीडियोज़ की पीडीएफ मिल जाएगी।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो आज का अपना टॉपिक है प्रमुख संप्रेषण साधनानि, यानी संप्रेषण के प्रमुख साधन कौन-कौन से हैं। लेकिन इससे पहले ये जानना होगा कि संप्रेषण है क्या, तभी आपके समझ में आएगा कि संप्रेषण के साधन कौन-कौन से हैं। दोस्तों, बिना संप्रेषण के शिक्षण कार्य या अधिगम कार्य जो है ये आगे नहीं बढ़ सकता। तो जिस प्रकार से मानव शरीर में रीढ़ की हड्डी का महत्वपूर्ण रोल होता है या महत्वपूर्ण भूमिका होती है, उसी प्रकार से शिक्षा में संप्रेषण रीढ़ की हड्डी का कार्य करता है। बिना संप्रेषण के अधिगम और शिक्षण की कल्पना नहीं की जा सकती या शिक्षण या अधिगम नहीं हो सकता। यानी कि वार्तालाप ही नहीं होगी, communication नहीं होगा, सूचनाओं का आदान प्रदान नहीं होगा छात्र और अध्यापक के मध्य, तो शिक्षण कार्य कैसे होगा? यानी कि बिल्कुल नहीं होगा। तो संप्रेषण दो शब्दों से मिलकर बना है। यहाँ पर संप्रेषण के अर्थ और उत्पत्ति की बात करें तो समझ लीजिएगा कि संप्रेषण जो है वो दो शब्दों से मिलकर बना है। सम, सम यानी होता है समान, और दूसरा शब्द है प्रेषण, प्रेषण यानी भेजना। ठीक है, तो सम और प्रेषण का अर्थ ये हुआ समान रूप से भेजना। संप्रेषण को अंग्रेजी में communication कहते हैं। क्या कहते हैं? communication. और communication शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के कम्युनिस्ट शब्द से हुई है। किस शब्द से हुई है? कम्युनिस्ट। और कम्युनिस्ट शब्द का अर्थ क्या होता है? सामान्य बनाना। ठीक है, सामान्य बनाना। तो इस तरह से हम संप्रेषण शब्द का अर्थ क्या ले सकते हैं? संप्रेषण शब्द का हम अर्थ ले सकते हैं सूचना तथा विचारों का आदान प्रदान करना। मूल रूप से आप संप्रेषण को सूचना तथा विचारों का आदान प्रदान करना मान सकते हैं। ठीक है, तो ये तो हुई संप्रेषण के अर्थ की बात। आपके ये समझ में आ गया कि संप्रेषण होता क्या है, क्या कॉन्सेप्ट क्या है संप्रेषण का। अब बात करते हैं संप्रेषण के साधनों की, क्योंकि हमारा टॉपिक क्या है, संप्रेषण के साधन कौन-कौन से हैं, यही हमारे सिलेबस में टॉपिक लगा है। लेकिन इससे पहले एक बार संप्रेषण के प्रकार भी देख लेते हैं कि संप्रेषण कितने प्रकार का हो सकता है। अच्छा, यहां पर कुछ विद्वानों की परिभाषाएं भी हैं, वो भी मैं आपको बताना चाहूंगा, उसके बाद में इसके प्रकार देखेंगे। विद्वान क्या कहते हैं संप्रेषण के बारे में, देखिए ईजी मेयर के अनुसार संप्रेषण की परिभाषा क्या है वो देख लीजिए। संप्रेषण से तात्पर्य एक व्यक्ति के विचारों तथा शक्तियों से दूसरे व्यक्तियों को परिचित कराने से है। यानी ईजी मेयर ये कहते हैं कि संप्रेषण से तात्पर्य एक व्यक्ति के विचारों तथा शक्तियों से दूसरे व्यक्तियों को परिचित कराना। तो मूल रूप से ये बात यही है कि अपने विचार दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाना और उसको भी परिचित करा देना, यानी सूचनाओं का आदान प्रदान। चलिए दूसरी परिभाषा क्या है, लुइस ए एलन के अनुसार। ठीक है, इनके अनुसार क्या है, संप्रेषण अर्थों का एक पुल है। ठीक है, क्या है, अर्थों का एक पुल है जिसमें कहने, सुनने तथा समझने की व्यवस्थित तथा सतत प्रक्रिया चलती रहती है। तो मूल रूप से इन सभी परिभाषाओं का सार यही निकलता है कि सूचनाओं का आदान प्रदान ही संप्रेषण है।
चलिए संप्रेषण के टाइप्स देख लेते हैं, यानी कि कितने प्रकार का होता है। मूल रूप से दो प्रकार का होता है। एक होता है शाब्दिक, यानी शब्दों से। अब शब्द कैसे हो सकते हैं? शब्द लिखे हुए भी हो सकते हैं और शब्द मौखिक भी हो सकते हैं, यानी कि बोले हुए भी हो सकते हैं और लिखे हुए भी हो सकते हैं। तो शाब्दिक संप्रेषण जो है उसमें सदैव भाषा का प्रयोग किया जाता है और यह दो प्रकार का होता है, लिखित और मौखिक। और दूसरा होता है अशाब्दिक संप्रेषण। यहां पर वाणी या ध्वनि या संकेत के द्वारा अपनी सूचनाओं का आदान प्रदान किया जाता है। जैसे आपने देखा होगा कि रेलगाड़ी जो है उसको रवाना करने के लिए हरी झंडी हम दिखाते हैं, तो वो एक संकेत है, ठीक है। रेलगाड़ी जब सीटी मारती है तो वो भी एक संकेत है कि हाँ गाड़ी आ रही है, ये एक संकेत है, ठीक है। या हम कई बार इशारा करके किसी को कोई बात समझाते हैं तो वो अशाब्दिक संप्रेषण है, ठीक है। हम जब किसी भी वाद्य यंत्र का प्रयोग करते हैं, ध्वनि यंत्र का प्रयोग करते हैं, तो वो क्या है? वो अशाब्दिक संप्रेषण है। तो शाब्दिक और अशाब्दिक मूल रूप से दो संप्रेषण होते हैं। शाब्दिक संप्रेषण दो प्रकार का होता है, मौखिक और लिखित। तो ये संप्रेषण के प्रकार की बात हुई। अब हम संप्रेषण के ज्यादा गहराई में ना जाकर के हम बात करेंगे संप्रेषण के साधनों की, क्योंकि हमारे टॉपिक में हमें क्या पढ़ना है, संप्रेषण के साधन पढ़ने हैं, हमें संप्रेषण नहीं पढ़ना है, संप्रेषण के साधन पढ़ने हैं। इसलिए संप्रेषण टॉपिक को यहीं पे छोड़कर हम डायरेक्ट चलते हैं अपने सिलेबस की ओर कि हमें एग्जाम में क्या पूछा जा सकता है। तो संस्कृत शिक्षण में संप्रेषण के साधन कौन-कौन से हैं, उनकी तरफ चलते हैं। ये जानकारी भी आपके लिए जरूरी थी कि संप्रेषण क्या होता है और कितने प्रकार का होता है, तभी आप उन साधनों को समझ पाएंगे। तो जितनी जानकारी जरूरी थी वो मैंने आपको बता दी। अब संप्रेषण टॉपिक एक बहुत बड़ा टॉपिक है, इसकी गहराइयों में ना जाकर के जितना हमारे सिलेबस में है उतना ही हम पढ़ेंगे। प्यारे साथियों, प्रमुख संप्रेषण के साधनों की बात करें तो दो प्रकार के होते हैं, एक मुद्रित यानी कि प्रिंटेड और दूसरे होते हैं अमुद्रित यानी कि जिनका प्रिंट नहीं होता है। समझ गए? यानी कि ध्वनि रूप जो है वो अमुद्रित है और लेखन रूप जो है वो मुद्रित है। तो चलिए मुद्रित संसाधन सॉरी मुद्रित साधन और अमुद्रित साधनों को एक एक करके समझते हैं। तो मुद्रित साधन में देख लीजिए कौन कौन सी चीजों को शामिल किया गया है। स्व अनुदेशित सामग्री यानी कि खुद के द्वारा बनाई हुई सामग्री, जैसे कि खुद के बनाए हुए नोट्स इसमें शामिल हो सकते हैं या खुद की बनाई हुई को बुक इसमें शामिल हो सकती है। इसके अलावा अन्य मुद्रित सामग्री जैसे कि समाचार पत्र, समाचार पत्र यानी कि न्यूज़पेपर हम सभी पढ़ते हैं, ये मुद्रित साधन के अंदर ही शामिल किया गया है। शोध, जनरल बुक्स, वर्क बुक्स, शब्दकोश, इंसाइक्लोपीडिया, एटलस। इंसाइक्लोपीडिया क्या होती है, देखिए मैंने यहाँ पर लिखा है, विश्व ज्ञान कोश को इंग्लिश में कहते हैं इंसाइक्लोपीडिया, यानी ऐसी पुस्तक को कहते हैं जिसमें विश्व भर की तरह तरह की जानकारी और जानने लायक बातों को समावेश किया हुआ होता है। तो इस तरह की, यानी कि यहाँ पर ये एग्जाम्पल दिया गया है आपको कि मुद्रित साधन किस किस तरह के हो सकते हैं। इसमें आपकी जो पाठ्य पुस्तक वगैरह है वो भी शामिल की जा सकती हैं। ठीक है, तो ये हो गए मुद्रित साधन। अब बात करते हैं अमुद्रित साधनों की। अमुद्रित साधनों में कौन-कौन सी चीज़ों को शामिल किया गया है देखिएगा। दृश्य साधन जो हैं इनको अमुद्रित साधनों में शामिल किया गया है, जैसे श्यामपट्ट हो गया, प्रोजेक्टर हो गया, इनको हम देख सकते हैं, सुन नहीं सकते। ठीक है, दूसरा होता है श्रव्य साधन, यानी कि जो मुद्रित नहीं है वही अमुद्रित है, तो ये सारी चीजें मुद्रित नहीं होती हैं। श्रव्य साधन radio, tape recorder, gramophone, linguaphone, इसके अलावा भी और बहुत सारी चीजें हो सकती हैं जिनको हम केवल सुन सकते हैं, वो श्रव्य साधन है। और दृश्य श्रव्य, यानी इसमें हम सुन भी सकते हैं और देख भी सकते हैं, वो होते हैं दृश्य श्रव्य, जैसे टेलीविजन, कंप्यूटर, चलचित्र यानी कि वीडियो, नाटक या स्मार्टफोन, ये सभी होते हैं दृश्य श्रव्य। इनको हम अमुद्रित साधन मानते हैं संप्रेषण के। तो दृश्य श्रव्य और दृश्य श्रव्य ये जो साधन है ये हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था विस्तार पूर्वक। अगर आपने नहीं देखा है तो वो वीडियो देखना। वीडियो का भाग 20, टॉपिक का नाम है संस्कृत शिक्षणे अधिगम साधनानि, यानी कि संस्कृत शिक्षण में अधिगम के साधन या शिक्षण सहायक सामग्री, दोनों टॉपिक एक ही वीडियो में हमने पढ़े थे, तो उसमें आप ये वीडियो जरूर देख लीजिए। तो यहाँ पर हम संप्रेषण के अमुद्रित साधन देख रहे थे। तो मुद्रित और अमुद्रित दो प्रकार के होते हैं। मुद्रित वाले में आ गए आपके समाचार पत्र, शोध पत्र, पुस्तक वगैरह, और अमुद्रित में आ गए दृश्य श्रव्य और दृश्य श्रव्य दोनों टाइप के। तो प्यारे साथियों, संप्रेषण में कुछ बाधाएं भी होती हैं और एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। ध्यान रखना कि संप्रेषण में कौन-कौन सी बाधाएं हो सकती हैं। संप्रेषण में मूल रूप से चार प्रकार की बाधाएं हो सकती हैं, जिसमें पहली है भौतिक असुविधाएं। भौतिक असुविधाएं क्या होती है देखिएगा। वातावरण, शोर, खराब स्वास्थ्य एवं ध्यान केंद्रित न होना, ये होती है भौतिक असुविधा। वातावरण मीन्स ये है कि बहुत ज़्यादा ठंड है या बहुत ज़्यादा सर्दी है, ठीक है, तो वहाँ पर असुविधा होती है शिक्षण में, communication में। शोर, यदि विद्यालय ऐसी जगह है जहाँ पास में कोई फैक्ट्री है या कोई बड़ी सड़क है, हाईवे है, जहाँ पर बहुत सारे साधन जाते हैं, या फिर किसी भी प्रकार का कोई कोलाहल होता हुआ हो, तो वहाँ पर संप्रेषण में बाधा आती है। सामने वाला कोई बात बोलता है तो वह दूसरे तक नहीं पहुँच पाती, यानी कि अध्यापक यदि कोई शिक्षण करवाता है तो जो भी वार्तालाप बच्चों से करना चाहता है वो प्रॉपर यानी कि बराबर communication में बच्चों तक नहीं पहुँच पाती, तो ये एक बाधा होती है। खराब स्वास्थ्य, अब खराब स्वास्थ्य चाहे बच्चे का हो चाहे अध्यापक का, यहाँ पर संप्रेषण में बाधा आएगी। ध्यान केंद्रित न होना, चाहे तो शिक्षक का ध्यान केंद्रित ना हो चाहे बच्चे का ना हो, दोनों ही जगह संप्रेषण में बाधा होती है।
भाषा संबंधी बाधाएं, भाषा संबंधी बाधा भी होती है, जैसे अगर बच्चे को शिक्षक की भाषा समझ में नहीं आती है तो एक बाधा होती है सबसे बड़ी। दूसरी बाधा गलत उच्चारण, तीसरी बाधा अस्पष्ट शब्द और चौथी अनावश्यक शब्द। अगर गलत उच्चारण हो रहा है तो बच्चे अर्थ नहीं समझ पाएंगे, अस्पष्ट उच्चारण है तब भी बच्चे अर्थ नहीं समझ पाएंगे, और अनावश्यक शब्द, विषय वस्तु को समझाने के लिए जितने शब्दों की आवश्यकता होती है उससे कहीं ज्यादा शब्दों को काम में लेना भी बाधा होती है। तो ये सभी भाषा संबंधी बाधाओं में आता है। एक होता है मनोवैज्ञानिक बाधाएं। देखिए मनोवैज्ञानिक बाधाएं कैसे होती हैं। आवश्यकता से अधिक चिंता, चाहे अध्यापक हो चाहे छात्र हो, यदि जरूरत से ज्यादा चिंता करेंगे तो मनोवैज्ञानिक बाधाओं के शिकार आप हो जाओगे। ठीक है, पूर्वाग्रह से पीड़ित, पूर्वाग्रह मीन्स ये है कि पहले से अपना कोई मत निश्चित कर लेना। पूर्वाग्रह से पीड़ित उस व्यक्ति को माना जाता है जो किसी भी चीज के बारे में, किसी भी विषय के बारे में पहले से अपना मत निर्धारित कर लेता है कि ये चीज तो ऐसे होती है। ठीक है, उसको बोलते हैं पूर्वाग्रह से पीड़ित, चाहे वो सही हो या मत हो, लेकिन अपनी तरह की वो बात उसमें रख देता है कि नहीं नहीं ये तो ऐसे ही होगा, और जब वह वैसे नहीं होती है तो वह पीड़ित हो जाता है, उसको लगता है कि मेरा अपमान हो गया। ठीक है, तो पूर्वाग्रह से पीड़ित होना, चाहे अध्यापक हो चाहे शिक्षक हो, दोनों के लिए ही बाधा का कार्य करता है। अलाभकारी अनुभव, ऐसे अनुभव जिससे कोई लाभ नहीं होने वाला, तो ये भी एक बाधा है। अपूर्ण जिज्ञासाएं, ऐसी जिज्ञासाएं जो कभी शांति नहीं होती हो, बिना ही मतलब की जिज्ञासाएं जिसका कोई मीन्स नहीं है, जैसे आ, कोई भी चीज का अर्थ लेकर के कि इसका अर्थ ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, उसका कोई सारांश नहीं निकलने वाला, लेकिन उसमें उलझे हुए हैं और उन जिज्ञासाओं को शांत नहीं होने दे रहे, तो ये कभी-कभी बाधा बन जाती है, जिसको मनोवैज्ञानिक बाधाओं में शामिल किया गया है। पृष्ठभूमि से संबंधित बाधाएं, देखिए इसमें क्या होता है, सांस्कृतिक भेदभाव आदि इसमें शामिल किए गए हैं, जैसे वातावरण में कई प्रकार की चीजें हो सकती हैं, सांस्कृतिक भेदभाव जहां पर होता हो वहां पर ये सारी बाधाएं आती हैं पृष्ठभूमि से संबंधित। कार्य से पूर्व वातावरण संबंधी बाधाएं, जैसे कार्य शुरू किया उससे पहले ही कोई बाधा आ गई, अधिगम स्टार्ट हुआ उससे पहले ही इस तरह की कोई बाधा आ गई, भेदभाव हो गया, या किसी को नीचा दिखाने की कोशिश की जा रही है, या वर्ण भेद, छुआछूत, यानी कि सांस्कृतिक बाधाएं जिसको बोलते हैं वो सभी इसमें शामिल की गई हैं। तो इस तरह से मूल रूप से जो संप्रेषण में बाधाएं आ सकती हैं वो मैंने आपको बताई। तो प्यारे साथियों, ये एक छोटा सा टॉपिक था आज का, जिसमें हमने पढ़ा कि संप्रेषण के साधन कौन-कौन से होते हैं और शिक्षण के दौरान संप्रेषण के साधन जो हैं इनका क्या महत्व होता है। तो उम्मीद है ये वीडियो आप जरूर समझ पाए होंगे। इस वीडियो की पीडीएफ आपको अपने Telegram Channel पर मिल जाएगी। Telegram Channel का नाम है Sky Educare.
कई लोगों को, यानी कि कई लोग जो हैं वो चैनल तक पहुंच नहीं पाते, तो आपको उपाय बता देता हूं। सबसे पहले आपको एक टेलीग्राम नाम का ऐप जो है वो प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद में आप Sky Educare तक पहुंच जाओगे। देखिए ऐप इंस्टॉल हो गया, उसके बाद में आपको उस ऐप में सर्च करना है Sky Educare, ठीक है। ये नाम देख लो यहाँ से, S K Y E D U C A R E. कई बार स्काई एजुकेशन लिख देंगे आप तो वहाँ पर गलत हो जाएगा, नहीं मिलेगी। Sky Educare लिखना है, ठीक है। तो वहाँ पर आपको एक चैनल मिलेगा, उसको ज्वाइन कर लेना, क्लिक करके वहाँ पर पीडीएफ आपको मिल जाएगी। इस वीडियो की भी मिल जाएगी और इसके साथ साथ अन्य बहुत सारे वीडियो की भी मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपसे मैं उम्मीद कर सकता हूँ कि वीडियो आप ज़रूर समझ पाए हैं। अगर आपको कोई भी प्रकार का कोई डाउट है तो निसंदेह आप कमेंट में लिख दीजिएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको क्लियर कर दूंगा। और मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।